वेलकम फ्रेंट्स अलफद्धिन पर, पाइथन टुटोरियल में हम अपने टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं, जिसमें सेट फंक्षन कैसे हम डिस्प्ले करते थे, सेट फंक्षन के जो जो पार्ट्स से उसको हमने लास्ट वीडियो में देखा, जिसमें एड फंक्षन, किलेर फंक्षन, कॉपि फंक्षन को हमने देखा, डिफ्रेंसिस कैसे चेक करते हैं, सेट के, और चेक करा था हमने सूपर सेट और सब सेट के बारे में, एंड हमने देखा था, डिस्कार्ड अगर हम करते हैं कोई वेल्यू तो वहाँ से, सेट के अंदर से कैसे हट जाती है, एक औ अगर वो values exist नहीं करती, delete के लिए यहाँ पर remove function है, जिसका हम इस्तमाल करते हैं, आईए इसी को हम देखते हैं practically, एक set हम यहाँ पर बना लेते हैं, set के अंदर कुछ values हमने डाल दी हैं, और इन values को अगर हम display कराएं, तो यहाँ पर values है 1, 45, 44, and 5, s1.remove हम यहाँ पर लगा रहे हैं, और हम यहाँ पर डालना है 45, जो कि exist नहीं करता, तो इस case में हमें मिल रहा है error, और अगर वो exist करता है, तो उस case में वहाँ से वो value हट जाएगी, अगर हम s1 को यहाँ पर display कराएं, तो s1 में अब बचा है 1 और 5, next जो function है, वो है pop function, और pop function randomly data अपने आप हटा देता है, यानि कि इसमें हमें value pass कराने की ज़रूत नहीं है, यह automatically यहाँ पर values को delete कर देता है, randomly order में यह delete करता है, ऐसा नहीं है particular किसी हमारे define किये गए number को ही वो delete करेगा, अगर ऐसा हम करना चाहते हैं, तो remove function का इस्तमाल कर सकते हैं, या discard function का कर सकते हैं, लेकिन randomly अगर हम number हटाना चाहते हैं, तो हम pop function का इस्तमाल करेंगे, यहाँ पर हमने लगाया है s1.pop, और यहाँ पर one value को उसने remove कर दिया है, s1 में अब बचा है हमारा 5, हम इसमें और कुछ values एड़ करा देते हैं, values एड़ कराने के बाद हम अपने set को देखें, तो यहाँ पर values एड़ हो चुकी है, और randomly वो एड़ हो चुकी है, 12 कहीं ओर गया है, 14 कहीं ओर गया है, अगर delete कराते समय, pop कराते समय हम value को रखना चाते हैं, तो एक d नाम के variable में में यहाँ पर s1.pop लगाया है, और इस pop function से जो भी value आईगी return होके, वो d में जा रही है, और d को अगर हम display कराएं, तो d में आया है 12, यानिकि 12 number हमारे set से हट चुका है, सीधे सीधे अगर हम कोई sequence, चाहिए वो list हो, या हमारा कोई अलग set हो, वो हम set functions के जरीए define करा सकते हैं, टपल वगेरा भी हम यहाँ पर as a set functions से convert करके, उसे set में define करा सकते हैं, यहाँ पर कोई भी एक value add नहीं होगी, क्योंकि set के अंदर एक sequence पास होता है, इसको देखते हैं practically, जैसे हमने एक list यहाँ पर दे दी है, 1, 3, 4, और एक set के अंदर set functions से हमने sequence पास करा दिया है, और वो sequence का अगर हम type चेक करें, तो वो है set, अगर हम simple set function define कर रहे हैं, और उसके अंदर कोई एक ही value डाल रहे हैं, तो वो possible नहीं है, उस case में हमें error आईगी, क्योंकि वो iterable नहीं है, iterable sequence नहीं है, अगर हम यहाँ पर parenthesis का दुबारा इस्तमाल करें, function के अंदर और as a tuple उस value को पास कराते हैं, तो फिर वहाँ पर as a set वो define हो जाता है, आप उसका type अगर check करें, तो वो होगा यहाँ पर set, तो यह थोड़े तरीके हैं, आप set functions से भी set को define कर सकते हैं, या simple जैसे हमने देखा था, curly braces का use से भी हम set को define कर सकते हैं, python के अंदर, अगर मैं इसमें कोई और values add कराना चाता हूँ, जैसे s में देखें, तो 1, 3 and 4 है, s में हम update कर देते हैं, अपने दूसरे set को, और यहाँ पर जब हम add कर रहे हैं, s के अंदर, तो आप देखेंगे 1, 3, 4 and दूसरे set की value भी यहाँ पर update हो चुकी, तो update function से हम multiple sequences को भी यहाँ पर add करा सकते हैं, हम चाहें, तो यहाँ पर s2, s3, अगर s3 भी यहाँ पर create होता, तो वो सारी values भी हम s, यानि की जो set है, उसके अंदर update करा सकते हैं, यह सभी चीज़े pdf के रूप में available हैं, website पर www.selfadhyan.in, अगर आप member हैं, तो वहाँ से इन pdf को download करके, इनके जरिये study कर सकते हैं, update functions के बाद, एक होता है हमारा intersection functions, जो की intersect करता है कि s1 के अंदर, ऐसी कौन-कौन सी value है, जो set 2 में भी हैं, और set 2 में, आप देखेंगे, 12 और 15 यह दोनों value intersect करती हैं, दोनों value मिलती हैं, इसलिए वहाँ पर intersection में, वही values को यहाँ पर display करा रहा हैं, अगर हम यहाँ पर s.intersection देखें, set 2 के साथ, तो जो value as add हुई थी, थोड़ा से spelling mistake हो गया, intersection के अंदर, spelling अब ठीक हो चुकी है, intersection अगर हम चेक करें, तो 12, 13 and 44, क्योंकि यह exist करता है, दूसरे set में भी, तो वह intersection है, जो दोनों में common है, वह intersection value हमें display हो जाएगी, एक होता है, union function, union function, set 1, या जिस भी set को हम compare कर रहे हैं, वह अगर duplicate value होती है, तो उसको ignore कर देता है, और जो unique value होती है, उनको वहाँ पर display कराता है, एक example से देखते हैं इसको भी, यहाँ पर हमने एक set बनाया है, जिसमें 135 value हमने display कराती है, और set 2 के अंदर भी 13567, अब दोनों में common है 135 और 67 अलग है, तो हम यहाँ पर check कर रहे है, s1.union, s2, set 2 के साथ, तो 135 तो common है ही, उसने उसको ignore करा दूसरे set से, और 67 जो unique है, उनको यहाँ पर display करा दिया है, अगर हम जो जो values same है, उसके अलावा बाकी का update करना चाहते हैं, तो वहाँ पर हमें intersection update एक function है, intersection update फंक्शन से, जो भी set 2 में intersection करता है, पहले के साथ, उसके अलावा बाकी की चीज़ अपडेट हो जाएंगी, आप अगर s1 को देखें, तो इसमें बचा है 1, 3, and 5, एक और example देखते हैं, उससे और अच्छे से clear होगा, s3 में हमने लिया है 12, 20, 25, और s4 हमने बनाया है, इसमें लिया है हमने 10, 9, और 20, 25, इसके बाद हम यहाँ पर लगाते हैं, s3. intersection update, s4 के साथ, और intersection update करने के बाद जब हम s3 के display करा रहा हैं, तो आप देखेंगे 25, and 20 ही display हो रहा है, क्योंकि यह दोनो common है, जो चीज़े common थी, वो यहाँ पर update हो चुकी है, बाकी जो s3 में 12 था, वो वहाँ पर ignore हो चुका है, क्योंकि वो exist नहीं करता, तो intersection update, जो जो चीज़े common होती हैं, दोनो sets में, उसको update करता है, बाकी को यहाँ से remove कर देता है, set के अंदर से, अगला जो function है, हमारा is disjoint, यह चेक करता है, कि दोनों में intersection है या नहीं है, अगर दोनों में intersection value है, तो उस case में हमें मिलेगा false, और अगर intersection value नहीं मिलती, तो हमें वहाँ पर display होगा true, तो देखते हैं, इसको intersection values को चेक करके, is disjoint functions का use करके, values हमें कैसे मिलती है, यहाँ पर हमने एक set बना दिया है, जिसमें कुछ values रग लिए है, एक value बना दिया है, set की और B नाम से, जिसमें हमने रख दिया है, 3 and 4, और एक C रख दिया है, जिसमें intersection value तो है ही, C नाम का set, अब अगर हम check करें, A.is disjoint, तो यहाँ पर अगर हम B के साथ compare करें, तो हमें मिल रहा है true, क्योंकि exist नहीं करती, A और B की value दोनों अपस में, अगर हम यहाँ पर check करें, A.is disjoint, C के साथ, तो values intersect हो रही हैं, और उस case में हमें यहाँ पर मिल रहा है false, तो यह थे हमारे set functions के अलग अलग तरीके से use हम कैसे करते हैं, पाइथन टूटोरियल के अंदर, आगे आने वाली वीडियो में हम और भी इसी से related functions को देखने वाले हैं, next जो हमारा topic रहेगा sequence में वो रहेगा dict और dict को कैसे इस्तमाल करते हैं, वो उस related functions को हम आने वाली वीडियो में देखने वाले हैं, आज की वीडियो में इतना ही बाकी के अबडेशन के लिए जोड़े रहे सेल्फ अध्धन के साथ ठैंक यूू। मतली समाद की वीडियो में देखने मैं देखने वालेशन के वाले हैं, रहें, आज की वीडियो में देखने वाले हैं, अज की रहें,